पुरोई जी दो लड़के भस्मासुर की तरह हैं और भस्मासुर की तरह कहने के पीछे अपनी अपनी बाते हैं क्योंकि एंटी हिंदु स्टेट्मेंट सपासे भी आते हैं एंटी हिंदु स्टेट्मेंट आपकी पार्टी से भी आते हैं राकेश जी दो बाते एंस में एक तो पॉलिटिकल थोट है और दूसरा जो बात शाब्दिक आचरन के बात है शाब्दिक आचरन तो मैंने कई बार का पिछले 10 साल में मोधी काल में तो पारिटियों हो शाब्दिक आचरन गिरावट आई अब मर्यादित हो गया इसको रोकने पर दान मंत्री के केंडिडेट बनेंगे तो उनके उपर कुटारागात हो गया अब उसका कैसे खीज निकालने तो ऐसे निकालेंगे अब अखिलेज जी ने कुछ कह दिया नहीं कह दिया बाबा को ऐसे रिपीट करने की क्या हो सकता जबाब सादू सर्ण्यासी हो तो आपकी लेंग्वेज दूसरों से तो फर्क आना सी नहीं आना सी है राजनी सिख गई भाशा हो जाएगा तो आप यह चाहता है कि कोई कुछ भी कहे योगी आधित्ना तो उसका जवाब ना दे तो उसी बाशा में दें क्या अच्छी बाशा में भी दे सकते हैं मेरी बात तो सुनो आत्रस में बच्छी का किया कि नहीं हमें बहुत एक्जामपल के ना सकता हूं रोज रेप हो रहे हैं पर असली बात यह है कि अपना नहीं देखेंगे यह फिर बोलिया कि ठीक है तो आप अपना नहीं देखेंगे यह लोगों ने साजिंगों में 40 साल सा गयोजार रभू शी राम के केस केंदर ऐसे से एड्रोकेट बठाए थे जो केस को आगे तक सुप्री इंपोर्ट में धंसे पहरी नहीं कर पा है कपिल सिब्बल जो है जो एंटी इंडू एक्षरी है जो देख जानता है किस तरीके से राम सकते और हम नहीं ठीक है बैकर नियुक्ते बैक पर लेकर जा रहे हो फिर फिर आप लोगी लेकर जा रहे हैं मैं सुमाि चकरपाणि महराज मठ मठा अधिशों पर बात्सीत हो परिवाशा अगर कोई दे रहा है तो क्या मतलब मिकाले नहीं देखे जी एक वह ऐसा पूरी देश और दुनिया देख रहा है कि जिस प्रकार से जब से प्रधान मंतरी मोजी जी प्रधान मंतरी बने हैं और सभाविक है कोई ने कोई आता है प्रधान मंतरी बनता है कभी सथा पक्षती पिर विपक्ष आता है लेकिन उसके बाद जिस तरीके से विपक्ष एक हतासा की इस्तिती में है पूरा भी पक्ष, चाहे दक्षिर से इस्टालीन ले लिजिए, चाहे बिहार से जो वो थे वो जो रमायर पे बगवार राम पे टिपड़ी करने वाले थे, चाहे इसके पास इनके सपाकी पाल्टी के स्वामी परसाद मोरिया थे, अब मानी निया खिले से यादो जी, यानि क सभी मिल करके हर बात पे, यानि मोधी जी से लड़ाई है, योगी जी से लड़ाई है, बीजेपी से लड़ाई है और आजाते हैं सरातन पे, आजाते हैं मठा और मठा दीस पे, आजाते हैं मेसा मंदिर पे, आजाते हैं राम चरित मानस और भगवार राम पे, तो ये निश साथ इस्वर है संत है जो लाखों की संख्या में उन्होंने क्या भी गाड़ा है भाई आपके वह बिरोधी तो है नहीं आप तो जब आप सक्चुनाव आता है तो जाकर के तुरंत से निचले गिरता हुआ अस्तर है जो बाते करता है कोई साधू संतों को कुछ बोल दे सनातन पर गाली दे कोई गणेश पांडाल पर पत्राव कर दे कहीं कुछ हो जाए तो इससे एक खास वर्ग का मैं सीधे पूछता हूं मुस्लिम वोट पैंक का सेंटिमेंट साटिस्फाई होता है क्या क्योंकि ये भ्रहम तो है विपश्चो क्योंकि बार-बार इस तरीके के स्टेटमेंट आते है जी राके जी मैं चार आता कि आप यही सवाल मुझे करें और मैं दे इनके जो रुद्वा है उसके पर कोई असर पड़ता नहीं मैंने पहले मैंटेंट किया है कि कोई कुछ भी बोले लेकिन प्रॉफेट मौहम्मद की जो चबी है जो इमेज है मुसलिम समाच के अंदर उससे उनको कोई पर्क भी पड़ता है और हम जो है स्कॉलर्स हम इस बा कि आपने अंदाजा कैसे लगा लिया कि अगर कोई सब्सक्राइब को गलत बोलेगा खरार बोलेगा उनकी चबीप विगारने की खोशित करेगा तो मुस्तरी बोर्ट बेंग नहीं मैंने अंदाजा नहीं लगाया सब ना मैं ऐसा मानता हूं यह मैंने सिर्फ आप से सवाल कि अगर कोई तुष्ठी करन की पॉलिटेक्स कर रहा है कोई इस तरीके के इस्ट्रीक्में लेकर हिंदु धर्म को सनातन को गाली दे रहा है तो मैं सिर्फ ये सवाल पुछ रहा हूं कि वो कि वो ऐसा कर रहा है क्या वो ऐसा इसलिए कर रहा है को कि इसमें वोट बैंकrant मुहाराइब से पृफित मुहाराइब के लिए अनब शराब बक्त में कहते उसमेमेरा यहाई रेमा की कुछ भी आपति जनक बोलेगा वह गलत में इस मन्ज से कह रहा हूं इस liver में इस को episódio कोई कर शक्रा यह ए और जो समर्थन करेंगा मांसित तोर पर दिवालिया है मैं बिनकुल उसके साथ नहीं हूँ लेकिन लेकिन मैं जो सवाल है मैं उस सवाल पर वापस लोड़ता हूं फराज की द्वाई साहब जो स्वामी चक्रपाडी महाराज कह रहे थे आप जान बुछ कर देते हैं मैंने पर कुछ दिन पहले बुल्डोजर चलाने के बाद उधित राज ने कह दी थी बाद में पलटकर माफी भी मांगने लगे थे कि गलती से गिस्टाऊस की जगह हमने राम मंदर बोल दिया था तो सर ये नियत दिखाती है जो बार-बार ऐसे स्टेटमेंट देते हैं कि आपका टा कि आपके जनद दोजार शत्रह में क्या जवाब था अरे सद्टी में हमको मैंदेट नहीं मिला हुआ है नहीं मिला नहीं है